हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र 2024 में बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं उन सभी के लिए आज का वीडियो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी को सिखाने वाले हैं कि आप हिंदी में बिना पढ़े कैसे पास कर सकते हैं। तो आज आप सभी को पास होने का ट्रिक समझाएंगे, ठीक है। जो छात्र अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप बोर्ड के एग्ज़ाम में अच्छे नंबरों से पास होने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक बस बने रहिए। देखिए, इसमें क्या होता है, कमज़ोर से कमज़ोर जो छात्र हैं, वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा, ठीक है। आपको ट्रिक बताएंगे कि बहुविकल्पी प्रश्न हुआ, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हुआ, ठीक है। इन प्रश्नों को बोर्ड के एग्जाम में कैसे हल करना है, बहुविकल्पी प्रश्न को हल करने का ट्रिक क्या है, आप सभी को सिखाने वाले हैं कि आप बिना पढ़े भी बहुविकल्पी प्रश्नों को हल कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, यहाँ पे क्लास 10 हुआ चाहे क्लास 12 के छात्र, जो छात्र 2024 में बोर्ड का परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा, ठीक है। हिंदी में पास होने का ट्रिक आपको सिखाने वाले हैं। केवल तीन तरीका आपको समझाएंगे और वो तीन तरीका यदि आप जान गए तो बोर्ड के एग्ज़ाम में आप जो हिंदी का पेपर है बहुत अच्छे तरीका से लिख के आएंगे और मैक्सिमम मार्क भी प्राप्त करेंगे। जैसे बताने वाले इस तरीका यह ट्रिक आप समझ गए और लिख के चले आए तो टीचर खुश होकर आपको अधिक से अधिक नंबर देगा, ठीक है। कमज़ोर से कमज़ोर छात्र भी अब पास हो सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई आप अपने मन में दुविधा मत रखिए। देखिए, आप प्रश्न में जैसे बहुविकल्पी प्रश्न हुआ उसको हल करने का तरीका क्या है, लघु उत्तरीय प्रश्नों को हल करने का तरीका और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते उनको हल करने का तरीका क्या है, आपको समझाने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि कॉपी लिखते समय आपको क्या ध्यान रखना है। देखिए फ्रेंड्स, चाहे आप पहले से पढ़ रहे हैं चाहे आप पढ़ना अभी स्टार्ट किए हैं, कुछ छात्र ऐसे भी होंगे कि अभी सोच रहे होंगे कि प्रश्न पत्र आ जाएगा तब पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो उनके लिए बहुत वीडियो खास होने वाला है, ठीक है। हिंदी का कॉपी लिखते समय रखे ध्यान। तो देखिए किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है बोर्ड के एग्जाम में। देखिए, आप जब भी आपको इस प्रकार से हिंदी का प्रश्न पत्र मिलेगा तो आप पहले प्रश्न पत्रों को ध्यान से 15 मिनट तक पूरे प्रश्न को पहले ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जब पूरे प्रश्न को आप पढ़ लेंगे तो आप ऐसा आप नहीं हो सकता है कि आप कुछ भी न जानते हो पेपर के बारे में, ठीक है। तो आप क्या कीजिएगा कि जो प्रश्न पत्र होगा, ठीक है, जो प्रश्न पत्र का पहला क्वेश्चन उस प्रश्न को हल कीजिएगा जो सबसे पहले आपको बोर्ड के एग्जाम में है, उन प्रश्नों को सबसे पहले आपको हल करना है, ठीक है।
तो देखिए जिस प्रश्न का आंसर पहले उसको पहले हल करना है। यहाँ पे क्या ध्यान देना है कि पहले या दूसरा जो पेज होता है उस पर ध्यान बस देना है कि काट पीट आपको नहीं करना है। फिर इसके बाद प्रश्नोत्तर संख्या लिखते समय आपको कौन सा प्रश्न करना है ये कभी भूलिएगा मत, प्रश्नोत्तर संख्या ध्यान से लिखिएगा, ठीक है। अब चलिए आपको बताते हैं कि प्रश्न को कैसे हल करना है। देखिए ये दो हिंदी का पेपर, इसको तो आप सभी देख चुके हैं। सीधे प्रश्न को हल करने का तरीका बताते हैं। देखिए बहुविकल्पी प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे बोर्ड की एग्जाम में। देखिए फ्रेंड्स, आप इतना दिन हो गया आपको 22 फरवरी से आपका हिंदी का पेपर है, तो अब ये हो नहीं सकता है कि 20 नंबर का जो बहुविकल्पी प्रश्न होता है 20 नंबर में से आपको 4 या 5 क्वेश्चन भी ना आता हो। तो जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले पता चल गया हो उस पर आप टिक लगा लीजिएगा। और बहुविकल्पी प्रश्नों को आपको क्या करना है कि एक दो घंटे बाद, यानी कि आपका तीन घंटा का जो पेपर है, तीन घंटा के पेपर में दो घंटे तक आप बहुविकल्पी प्रश्नों को मत हल कीजिएगा। यानी ओ एम आर सीट जो मिलेगा ना, उस ओ एम आर सीट पर आपको बहुविकल्पी प्रश्न को हल नहीं करना है, ठीक है। अब देखिए बहुविकल्पी प्रश्न हल नहीं करना है तो आपको करना क्या है। बहुविकल्पी प्रश्नों को आप क्या कीजिएगा, दो घंटे बाद हल करने का प्रयास कीजिए। देखिए इससे फ़ायदा क्या होगा, ठीक है। यदि आप ए, एक बार ओ एम आर सीट भर देंगे ना तो आप उस पर किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर सकते, इसीलिए ओ एम आर सीट जब भी होगा तो दो घंटे बाद हल करने का प्रयास कीजिएगा। अब देखिए इससे फ़ायदा क्या होगा कि बहुविकल्पी प्रश्न में आपको कम से कम चार या पाँच क्वेश्चन तो आ रहा होगा। अब क्या हो सकता है कि जैसे इसके अलावा क्या होता है कि बगल के छात्रों के द्वारा, ठीक है, और कुछ आपको बाहरी सोर्स के द्वारा हो सकता है, आप समझ समझदार हैं, आप मेरे कहने का मतलब क्या है समझ रहे होंगे। बाहरी सोर्स हो या आपका क्या नाम बगल के छात्रों के द्वारा दो तीन प्रश्न आप हेल्प मिल सकता है, ये कहना है, ठीक है। आप समझदार हैं, समझ गए होंगे कि हम क्या कहना चाहते हैं। तो उससे क्या होगा कि आपको मैक्सिमम चांस होगा कि आप कम से कम सात आठ क्वेश्चन अपने से कर लेंगे, इस तरह सात आठ क्वेश्चन कर लेंगे। अब इसके अलावा देखिए इस बहुविकल्पी प्रश्न को जिस प्रश्न का आंसर नहीं आ रहा उसका आंसर क्या देंगे। देखिए पहले नंबर पे आप पहले पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा, जिस ऑप्शन में लिखा होगा सभी सही है, सभी सही है, तो पहले आप क्या कीजिएगा, यदि उस प्रश्न का आंसर नहीं आ रहा तो पहले उसी को टिक कर लीजिएगा। ये हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड की एग्जाम में यही वाला प्रश्न सबसे ज़्यादा सही होता है। दूसरे नंबर पर क्या ध्यान देना है, दूसरे नंबर पे जिस प्रश्न में आपका ए और बी लिखा होगा, ए और बी इस प्रकार से प्रश्न लिखा होगा, वो वाला ऑप्शन सबसे अधिक बार सही होता है, तो इसको आप सही लगाइएगा। इसके अलावा देखिए आपका जो ऑप्शन होता है सबसे ज़्यादा जो सही होता है बी वाला ऑप्शन लगाइएगा और सी वाला ऑप्शन को टिक ज़्यादा कीजिएगा। देखिए अभी आपको प्रश्नों के यहाँ पे टिक लगाए, आप गिन के भी बताएंगे कि कौन सा प्रश्न सबसे अधिक अधिक संख्या में सही होता है, ठीक है। तो आप बी वाला या सी वाला ऑप्शन बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा, यही ऑप्शन सही होता है। देखिए आपको बहुविकल्पी हल करते समय सभी सही है, जिस ऑप्शन में लिखा होगा उसको सही कीजिएगा, ए और बी जहाँ पे लिखा होगा उसको सही कीजिएगा। इसके अलावा बी ऑप्शन या सी, इन दोनों में से सबसे अधिक भी देखा जाता है सी वाला ऑप्शन सबसे अधिक सही होता है, ठीक है। चलिए अब गिन के आपको बता देते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ गिनिए, देखिए आपका पहले नंबर पर बी सही हुआ, बोले ना कि बी सबसे ज़्यादा सही होता है और सी वाला ऑप्शन। चलिए यहाँ सी वाला ऑप्शन को ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे दूसरे प्रश्न का सी वाला सही है, यहाँ पे चौथा नंबर देखिए चौथा का सी सही है, देखिए पांचवा का बी सही है, छठवां का देखिए छठवां का सी सही है। देखिए मैक्सिमम सवाल 20 क्वेश्चन में से आपको मैक्सिमम क्वेश्चन में बी और सी मिल जाएगा। देखिए बी सही है, इसके अलावा नौ नंबर के देखिए बी वाला सही है, इसके अलावा दस नंबर में देखिए आपको कौन सा सही है, सी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। देखिए बारह नंबर में देख लीजिए सी, देख लीजिए प्रूफ देखिए कितना सब सही हो रहा है। तेरह नंबर में देखिए बी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। चौदह नंबर में देख लीजिए कौन सा सही है आपका, बी वाला सही है। देखिए बी और सी सबसे ज़्यादा सही होता है, इसीलिए आप सभी को पता है कि ऑप्शन में बी और सी लगाइएगा, ठीक है। यहाँ देख लीजिए आप सोलह नंबर का देखिए सी वाला ऑप्शन सही है, इसके अलावा सत्रह नंबर का देख लीजिए सी वाला सही है, ठीक है। तो इन प्रश्नों को सबसे अधिक जो बोर्ड के एग्जाम में ऑप्शन सही होता है वो होता है बी ऑप्शन सही होता है या इसके अलावा सी ऑप्शन। तो उसमें भी देखें सी वाला ऑप्शन सबसे ज़्यादा सही होता है। यदि आप बीस नंबर में से पहले से आप दस क्वेश्चन कर चुके हैं, दस क्वेश्चन पहले से आप कर चुके हैं अपने से, इसमें से आपको क्या होगा कि दो तीन चार ऐसे सही हो गए, कुल मिलाकर चौदह क्वेश्चन आपका सही हो गया। कितना चौदह क्वेश्चन, बीस में से चौदह नंबर यहीं पे आपको मिल गया। अब देख रहे देखते रहिए कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को कैसे आप हल करेंगे बोर्ड की एग्जाम। बहुत सिंपल होता है। देखिए यहाँ पे ये आपका है खंड ब। अब खंड ब को देखिए आप कैसे बोर्ड के एग्जाम में हल करेंगे, ट्रिक से समझिए, सिर्फ ट्रिक जानते रहिए। देखिए आप, देखिए यहाँ पे खंड ब है ना, इसको लिखने के लिए आप देखिए पहले कैसे लिखेंगे बोर्ड के एग्जाम में, कापी इसको ध्यान दीजिए। यहाँ पे देखिए लिखिएगा खंड ब, क्या लिखेंगे यहाँ पे खंड ब, काला पेन से लिख लीजिएगा आप इसे, खंड ब लिखिएगा। खंड ब लिखने के बाद देखिए थोड़ा सा इस तरह स्टार्ट दे दीजिएगा और यहाँ पे खड़ी पाई इस तरह खींच लीजिएगा। वर्णात्मक प्रश्न है तो यहाँ पे एक लाइन छोड़ के वर्णात्मक, जिस तरह कापी लिख रहे हैं उसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा फ्रेंड्स। और देखिए आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को ट्रिक से कैसे लिखने के लिए लिखा जाता है इसको भी बताने वाले हैं। आपको कुछ नहीं करना, बस देखते रहिए, ठीक है। इस तरह स्टार जैसा बना लीजिएगा, थोड़ा देखने में अच्छा लगे, और इस तरह आप स्केल से खींच लीजिएगा। अब देखिए जैसे प्रश्नोत्तर संख्या पहला है, तो अब देखिए आप प्रश्नोत्तर संख्या कैसे डालें, एक लाइन छोड़ लीजिएगा, यहाँ पर डालिएगा प्रश्नोत्तर, प्रश्नोत्तर संख्या एक कर लेंगे और इस तरह से इसको खींच लीजिएगा। यहाँ पे स्टार बनाना है, स्टार बना लीजिए, हैच जो बनाना है थोड़ा सा देखने में फूल पत्ती जैसा अच्छा बना दीजिएगा। अब देखिए ये आपके सामने प्रश्न है। अब जैसे मान लीजिए कि आपके सामने आ गया, इसके बारे में आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा और आपको समझ में भी नहीं आ रहा है कि इसका आंसर आप दें कैसे। देखिए इसको कैसे आप देंगे आंसर। देखिए इसमें आपसे क्या पूछता है कि निम्नलिखित, यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिए कि दिया क्या है, गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न के उत्तर देना है।
देखिए ये आपका टोटल छः नंबर है। आपको जो तरीका बताएंगे उस तरीका से यदि लिख देते हैं तो टोटल चार नंबर कहीं नहीं गया है। देखिए कैसे मिलेगा। यहाँ पे देखिए आपसे प्रश्न क्या पूछ रहा है कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ का नाम और लेखक। तो आपसे पेपर में पाठ का नाम और लेखक का नाम या सीधे संदर्भ पूछ देता है। क्या पूछता है आपसे? संदर्भ। जैसे पाठ का नाम और लेखक का नाम नहीं पता है तो आप इसे क्या समझेंगे? संदर्भ। आपके बोर्ड के एग्जाम में यदि संदर्भ आ जाएगा इसके जगह पे, पाठ का नाम आ गया, लेखक का नाम आ गया तो ठीक है, नहीं आपको याद है तो सीधे संदर्भ यदि पूछता है तो देखिए संदर्भ यदि बोर्ड के एग्जाम पूछता है तो कैसे लिखेंगे आप। यहाँ हेडिंग डालिएगा संदर्भ, संदर्भ। देखिए इसको हेडिंग डालने से पहले क्या कीजिएगा कि देखिए आपको क्या करना है कि पहले नंबर किसका व्याख्या करना है यहाँ से ना, तो पहले इसी को लिख लीजिएगा। देखिए क्या करना है यहाँ पे, देखिए आपको समझा रहे हैं, ठीक है, थोड़ा सा समझा रहे हैं तो यहाँ काट पीट हो गया, लेकिन आपको क्या करना है कि काट पीट स्टार्टिंग में नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे मित्रता है तो यहाँ पे लिखेंगे मित्रता, मित्रता। अब यहाँ पर डॉट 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 इस तरह दे देंगे। देने के बाद क्या करेंगे, लास्ट में क्या खूब निभि है, यहाँ पे लिख दीजिए खूब निभि, खूब निभि। आप अच्छे राइटिंग में लिखिए, हम समझा रहे हैं तो थोड़ा जल्दी जल्दी लिख रहे हैं, ठीक है, इस तरह कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न ऐसे कीजिएगा, यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ। देखिए संदर्भ भी बिना पढ़े जिस तरह बता रहे हैं, यदि आप इस तरह लिख के चले आएंगे तो आपको दो नंबर का ये संदर्भ रहेगा तो एक नंबर जरूर मिल जाएगा। देखिए कैसा लिखेंगे, पहले तो यही लिखिएगा प्रस्तुत, प्रस्तुत गद्यांश, तो यहाँ पे लिखिए गद्यांश। देखिए यहाँ पे गद्यांश लिखा है ना, ये गद्यांश लिख दीजिए, प्रस्तुत गद्यांश, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक, पाठ्य पुस्तक, ठीक है, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी, ठीक है। और मान लीजिए कि आपका पाठ का नाम नहीं पता है, यहाँ पे देखिए ये मित्रता है तो मित्रता से ही पकड़ लेंगे, इस वाक्य में दिया मित्रता तो ये मित्रता नामक पाठ से है। यदि पाठ का नाम यदि आपको नहीं पता, लेखक का नाम भी नहीं पता है तो आप देखिए कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के, हिंदी के, जैसे यहाँ पे मित्रता दिया तो मित्रता लिख लीजिए, मित्रता नामक पाठ से लिया गया, नामक पाठ से लिया गया है, पाठ से लिया गया है, लिया गया है। बस आपको काट पीट नहीं करना, इतना लिख देंगे ना, बस इतना लिख दीजिएगा। जैसे आप पाठ का नाम भी नहीं पता होगा बस इतना लिख सकते हैं, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी से लिया गया है, बस हिंदी से लिया गया है, इतना भी लिख देंगे तो एक नंबर आपको पूरा मिल जाएगा। दो नंबर का प्रश्न ये रहता है, एक नंबर मिल जाएगा। अब देखिए क्या करना है आपको कि यहाँ पे ध्यान दीजिए, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है तो हेडिंग डालिएगा, यहाँ पे सेकेंड वाला हेडिंग डाल लीजिएगा, रेखांकित अंश की व्याख्या, रेखांकित अंश की की व्याख्या, ऐसे हेडिंग डाल लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ से एक लाइन खींच लीजिएगा। खींचने के बाद देखिए क्या करना है आपको। अब देखिए मान लीजिए इसका व्याख्या आपको नहीं आ रहा है, ठीक है, पेपर में आपकी व्याख्या नहीं आ रहा है तो कैसे करेंगे आप, बस क्या कीजिएगा यहाँ से लेके यहाँ तक बस उतार दीजिएगा, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक जिस लाइन के व्याख्या करना है उसी लाइन को सेम टू सेम उतार दीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे, यहाँ देखिए, ठीक, यहाँ पे लिखा है मित्रता के लिए। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं मित्रता, मित्रता के लिए, ठीक है। यहाँ से लिखते हुए चले जाएंगे और लास्ट में क्या है, मित्रता, यहाँ पूरा ना पूरा यहाँ पे लिखना, पूरा हम पूरा नहीं लिख रहे हैं यहाँ पे, आपको यहाँ पे क्या करना रहेगा, पूरा लिखना रहेगा, तो आप यहाँ पे पूरा लिखिएगा, ठीक है। मित्रता रही, यहाँ से पूरा लिखते हुए चले जाएंगे, लास्ट में जो आपका आएगा यहाँ मित्रता लिख दीजिएगा, मित्रता, मित्रता रही, ठीक है, जो रहेगा आपको लिख दीजिएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जिसका आंसर नहीं पता कि यहाँ से लेके यहाँ तक बस लिख देंगे। इस पे देखिए, इस पे भी दो नंबर है तो आपका क्या पूरा लिख देंगे तो इस पर पूरा दो नंबर आपको मिलेगा। देखिए एक नंबर इस पर मिल जाएगा और दो नंबर इस पर मिल जाएगा। अब देखिए तीसरा प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का क्या कहना है। तो देखिए आपको इसी से हेडिंग बना लेंगे। तीसरा नंबर क्या करेंगे, इसी से हेडिंग बनाएंगे, एक लाइन छोड़ के लिखिएगा। तीसरा नंबर रे, आ, क्या है, गद्यांश में लेखक का कहना, गद्यांश में लेखक का कहना, प्रस्तुत गद्यांश में, यही जो वाक्य जो पूछता है उसे ही लिख देंगे यहाँ पे, प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का कहना है, कहना है कि, देखिए इतना तो इसी जो वाक्य पूछा है उसी से लिख देंगे कि लेखक का कहना है कि। अब देखिए इसके बाद क्या लिखेंगे आप, अब जो यहाँ से दिया है आप यहाँ से क्या कीजिए, ये वाला जो शेष वाक्य बचेगा इसे ही सेम टू सेम उतार दीजिए, यानी कि राम धीरे धीरे शांत प्रकृति के थे, इस तरह आप लिख दीजिएगा पूरा जैसे बता रहे हैं इसी तरह कि राम, ठीक है, प्रकृति के थे, इस तरह करके पूरा यहाँ तक आप लिख दीजिएगा। पूरा लिख देंगे वाक्य ना, तो आपको देखिए इस पर भी आपको एक नंबर है, देखिए एक नंबर इस पर मिल जाएगा, दो नंबर इस पर, एक नंबर, तो टोटल कितने नंबर मिल गए, चार नंबर। छः नंबर में बिना पढ़े भी आप पा जाते हैं चार नंबर। इस सबसे बहुत अच्छे है, यानी टॉपर भी आपको क्या पाते हैं, टॉपर जो रहते हैं तो छः नंबर पाते हैं, आप उससे सिर्फ दो नंबर ही कम पाए हैं, लेकिन आप बिना पढ़े पाए हैं, ये साल भर पढ़ते रहते हैं, ठीक है, तो आपको बिना पढ़े भी चार नंबर यहाँ से मिल जाता है। इसी प्रकार से जितने भी प्रश्न रहते हैं, देखिए इसी प्रकार से आपके जितने भी संदर्भ वाले प्रश्न रहते हैं, देखिए यहाँ पद्यांश से संबंधित है, पद्यांश व पद्यांश में भी वही करना है, संदर्भ लिखना रहेगा। देखिए यहाँ संदर्भ पूछ दिया ना, संदर्भ लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश पद्यांश तो पद्यांश, प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी से अवतरित किया गया है, लिया गया, बस इतना लिख देंगे। इसलिए कि इसमें आपको पाठ का नाम नहीं पता है, ये नहीं पता है तो आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा व्याख्या करना रहेगा तो व्याख्या क्या करना है, हेडिंग डालिएगा और यहाँ से लेके जितना कहेगा बस सेम टू सेम उसी को उतार दीजिएगा। यदि आ रहा है तो ठीक, नहीं आ रहा है तो इसी को सेम टू सेम उतार देंगे तो आपका दो नंबर रहे का रहेगा तो एक नंबर डेढ़ नंबर एग्जामिनर कहीं नहीं गया जरूर दे के आएगा, ठीक है। बस ये आपको बोर्ड के एग्जाम में ध्यान देना है कि आपको क्या करना है, प्रश्न कोई छोड़ के नहीं आना है, ठीक है, कोई भी प्रश्न छोड़ के मत आइएगा। अब देखिए संस्कृत का जो रहता है, संस्कृत के कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का संस्कृत का भी संदर्भ लिखना है, क्या करेंगे, बस यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या आप डालिएगा, ध्यान से देखिए प्रश्नोत्तर संख्या, प्रश्नोत्तर संख्या तीन, प्रश्नोत्तर संख्या तीन डाल देंगे और इसको खींच लीजिएगा इस तरह। यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ, संदर्भ जैसे आपको समझाएं उसी तरह लिखेंगे। प्रस्तुत, देखिए लिखेंगे क्या कि प्रस्तुत, देखिए गद्यांश लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक, हमारी पाठ्य, सब में यही लिखना है, जितने भी संदर्भ पूछेगा सब में एक ही जो बता रहे हैं वही आप लिख दीजिएगा। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, पुस्तक हिंदी के, हिंदी पढ़ रहे हैं तो हिंदी के संस्कृत खंड, संस्कृत, ये संस्कृत है ना, देखिए यहाँ संस्कृत लिखा है, संस्कृत खंड से लिया गया है, बस इतना करना है आपको, लिया गया है, बस इतना लिख देंगे। आपको टोटल इस पर तुरंत एग्जामिनर ये साफ सुथरा लिखे रहेंगे, काट पीट नहीं किए रहेंगे, इस पर तुरंत एग्जामिनर दो नंबर दे देगा आपको, दो नंबर इसमें मिल जाएगा। हिंदी में अनुवाद करने के लिए कहा है तो क्या करेंगे, देखिए हिंदी में अनुवाद करना भी ये बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। हिंदी में अनुवाद, अनुवाद जब हिंदी में अनुवाद करने के लिए कहा है तो कैसे करेंगे, बस जो यहाँ पे लिखा है बस आपको क्या करना है कि जहाँ पे विसर्ग लगा होगा, देखिए यहाँ, यहाँ विसर्ग है, यहाँ विसर्ग है, जहाँ भी विसर्ग लगा है सबको बस आपको हटा देना है। यहाँ पे लिखा है वाराणसी सुविख्यात प्राचीन नगर, तो लिख देंगे। देखिए कैसे लिखेंगे आप, वाराणसी सुविख्यात, देखिए ऐसे लिखेंगे, वाराणसी, वाराणसी सुविख्यात, सुविख्यात प्राचीन नगर है, प्राचीन, प्राचीन नगर है, ठीक है, बस हो गया। वाराणसी सुविख्यात प्राचीन नगर है, बस जोड़ते रहिएगा, है या था, इस तरह जोड़ते रहिएगा। और लास्ट में बस ये विसर्ग दो दो बिंदु जो है इसको हटा दीजिएगा और लास्ट तक यहीं तक पूरा इस तरह जैसे बताएं इस तरह लिखते लिखते पूरा लास्ट तक आप लिख दीजिएगा, ठीक है। यदि आप लिख देते हैं जैसे समझाएं इसी तरह यदि आप लिखते हैं तो इस पर भी आपको यदि चार तीन नंबर का है तो दो नंबर कहीं नहीं गए थे, दो नंबर ये, दो नंबर ये, टोटल इस पर चार नंबर मिल जाएगा। देखिए जिस प्रकार से आपको बता रहे इसी तरह बोर्ड की एग्जाम बस लिखिएगा। आपको बस एक बात बार बार बोल रहे हैं कि आपको काट पीट नहीं करना, बस काट पीट मत कीजिएगा। सभी प्रश्नों को जैसे समझाएं सभी प्रश्नों को इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिख दीजिएगा। आपको हिंदी के पेपर में आपको गारंटी देते हैं कि सत्तर नंबर का पेपर होता है तो सत्तर में चालीस से लेकर पैंतालीस नंबर तक कहीं नहीं गया है। यदि मान लीजिए कि आपको क्या मिल जाता है, सत्तर नंबर यहाँ से मिल गया, आपको प्रैक्टिकल में तीस में तीस पूरा मिल जाता, मिल जाएगा। इसको जोड़ लीजिए, देखिए सत्तर, यानी कि हिंदी में आप बिना पढ़े भी सत्तर नंबर पास जाए तो टॉपर के कैटेगरी में आ जाएंगे। तो जहाँ पे आप फेल हो रहे थे, लेकिन ये तरीका, ये वीडियो देखने के बाद जो ट्रिक बताएं, ये ट्रिक यदि आप समझ गए तो आप फेल नहीं हो सकते हैं और अच्छे नंबरों से बोर्ड के एग्जाम में पास हो सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए ये ट्रिक आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और किसी भी प्रश्न पे यदि डाउट होता है लिखने में तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, आप सभी को ज़रूर बताएंगे। फ्रेंड्स ये ट्रिक आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।